हले असलाह अलेकुम मैं हूँ जॉक्टर मुहमद कासिम तैमूरी तैमूरी हुमीपैथी क्लिनिक हर्यबूर पाकिस्तान से आप से मुभाद हूँ आज छोटी से क्लिक में हम बात करेंगे रास्टॉक्स के बारे में वैसे इसको रास्टॉक्स को डॉक्टर हनिमन ने 1816 में इसको प्रूविंग की और इसको अपने मेटीर हमनी का प्योरा के सेकंड इडिशिन में इसको एड़ किया लेकिन इस मेडिशन की कोई भी सेंटम हो आप यह मैं जो मैं चैने जा रहा हूं किसी भी तरह की इसमें पिथालजी हो सेंटम्स हो कैफियत हो लेकिन उसके साथ तीन चीज़ें नहीं तो आपकी मेडिशन रेस्टॉक्स नहीं हो से सबसे पहले चीज है restlessness, बेयारामी, ठीक है। दूसरी चीज है anxiety, anxiety health about तीसरी चीज होती है कि उसमें patient जो होता है उसमें जो aggravation होती है उसकी वो जैसे ही लेड़ता है यहाँ बैठता है उसकी symptoms aggravate करती है जैसे ही वो move करता है चलता है पर दादा हो ठीक करता है तो जब भी आपने रास्टॉक्स को प्रिस्टॉक्स करना है तो उसमें आपने रेस्ट्लेसनेस बिचेली, ठीक है, और उसके साथ उसकी इनग्जैटी, उसकी हेल्थ बाॉट इतनी होती है कि वो सैट्सफाइड निहोता है, वो कभी एक डाक्टर के बास, दूसरे डाक्टर क फिर भास कभी वो कौन से ट्स डालिकाएं किसरोई गाएंकाईगा उचलतार दर्टिक रहते ने कि जैसी बैठेगा जैसी वेलाइटेगा एधारात होगी सप्टम एंग्रिउड़ करती है ज्याद हो जाती तो यह रास्टॉक्स की पेचान है जब तक उसमें बेचैनी नहों एंग्जैटी नहों ठीक है जी फिलिंग आफ डिसकंफर्ट नहों तो आपने रास्टॉक्स को जो है आपने प्रिस्क्राइब नहीं करना फिर आपसे बात होगी थैंक यू असलाम